कुछ ऐसे कार्य होते हैं जिसके लिए ग्रह बाधाएँ पैदा करते हैं। शादी के लिए अलग ग्रह बाधा पैदा करता है, नौकरी के लिए अलग ग्रह बाधा पैदा करता है। तो अलग-अलग कार्यों के लिए अलग-अलग ग्रह बाधा पैदा करते हैं और अगर वो बाधा पैदा कर रहे हैं तो इसे दुरुस्त करने के उपाय क्या हैं, ये भी जान लेते हैं। देखिए, अगर शिक्षा संबंधी कार्य है, शिक्षा से जुड़ा हुआ कोई भी काम है, तो यहाँ पर चंद्रमा और बुध ये काम बिगाड़ देते हैं। इसलिए शिक्षा संबंधी कार्य में अगर बाधा आ रही है तो मां सरस्वती की पूजा करने से शिक्षा संबंधी कार्य में आ रही बाधा दूर हो जाएगी। अगर career संबंधी बाधा आ रही है तो इसका काम बिगाड़ते हैं आमतौर पे बृहस्पति और शनि। तो अगर career संबंधी काम में बाधा आ रही है बृहस्पति और शनि की वजह से, तो आप शनिदेव के पैर पकड़ लीजिए, शनिदेव की कस के खूब ज़्यादा उपासना कीजिए, खूब ज़्यादा आराधना कीजिए। career में अगर कोई बाधा आ रही है तो वो बाधा निश्चित रूप से दूर हो जाएगी। अगर विवाह संबंधी कोई काम है, विवाह तय होने की बात है, शादी फाइनल होने की बात है, तो इसमें जो ग्रह काम रोक देते हैं वो होते हैं शनि, राहु और केतु। तो अगर विवाह संबंधी कार्य में बाधा आ रही है, विवाह तय नहीं हो पा रहा है, विवाह की बात आगे नहीं बढ़ पा रही है, तो ऐसी दशा में इस बिगड़े हुए काम को बनाने के लिए भगवान शिव की उपासना अगर की जाए तो विवाह संबंधी कार्य बन जाता है। आप घर बनाना चाहते हैं, घर का कंस्ट्रक्शन करवाना चाहते हैं या घर से जुड़ा हुआ कोई काम है, तो उसमें बाधा पैदा करते हैं मंगल और सूर्य। और अगर घर के किसी काम में आपके बाधा आ रही है, बनाने से लेकर के रहने तक के मामले में, तो ऐसी दशा में आपको हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए। अगर आप ऐसा करें, हनुमान जी की पूजा करें, तो निश्चित रूप से आपके जो बिगड़े हुए काम हैं वो आसानी से बन जाएंगे। अगर स्वास्थ्य संबंधी कोई काम है, आपको अपना इलाज करवाना है, ऑपरेशन करवाना है और बार-बार उसमें बाधा आ रही है, तो इस बाधा के पीछे होता है राहु, सूर्य और चंद्र। इनकी वजह से सेहत संबंधी कार्यों में बाधा आती है। तो अगर सेहत संबंधी कार्य में आपके बाधा आ रही है, आपको दिक्कत आ रही है, तो ऐसी दशा में भगवान शिव की पूजा करने से, भगवान शिव की उपासना करने से निश्चित रूप से आपको लाभ हो पाएगा।